C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय ग्यारह, क्षेत्रमिति। पृष्ठ संख्या एक सौ तिरासी, ग्यारह दशमलव पाँच, बहुभुज का क्षेत्रफल। हम एक चतुर्भुज को त्रिभुजों में खंडित करते हैं और इसका क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। इसी प्रकार की विधि बहुभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए उपयोग की जा सकती है। एक पंचभुज के लिए निम्नलिखित पर विचार कीजिए। आकृति 11.15 और 11.16 पर गौर कीजिए। आकृति 11.15 यहाँ पर एक बहुभुज ABCDE दिया गया है। इसमें तीन ऊंचाइयाँ दर्शाई गई हैं जो अलग-अलग त्रिभुजों के अंदर हैं। ये ऊंचाइयाँ H1, H2 और H3 द्वारा दर्शाई गई हैं। विकर्ण AC तथा AD की रचना करते हुए पंचभुज ABCDE को तीन भागों में बांटा गया है, इसलिए ABCDE का क्षेत्रफल बराबर है त्रिकोण ABC का क्षेत्रफल जमा त्रिकोण ADC का क्षेत्रफल जमा त्रिकोण AED का क्षेत्रफल। आकृति 11.16 यहाँ पर एक बहुभुज ABCDE दिया गया है। B को AD पर F से जोड़ा गया है, C को AD पर G से जोड़ा गया है। H त्रिकोण AED की ऊंचाई दर्शाता है। एक विकर्ण AD और इस पर दो लंब BF एवं CG की रचना करते हुए पंचभुज ABCDE को चार भागों में बांटा गया है, इसलिए ABCDE का क्षेत्रफल बराबर है समकोण त्रिभुज AFB का क्षेत्रफल जमा समलंब BFGC का क्षेत्रफल जमा समकोण त्रिभुज CGD का क्षेत्रफल जमा त्रिकोण AED का क्षेत्रफल। समलंब BFGC की समांतर भुजाओं को पहचानिए। पृष्ठ संख्या एक सौ चौरासी। प्रयास कीजिए। एक, निम्नलिखित बहुभुजों आकृति ग्यारह दशमलव एक सात पर गौर कीजिए का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए इन्हें विभिन्न भागों यानी त्रिभुजों एवं समलंबों में विभाजित कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव एक सात।
यहाँ पर एक बहुभुज E F G H I दिया गया है। बहुभुज E F G H I का विकर्ण एफ आई है। इसके बाद एक बहुभुज M N O P Q R दिया गया है। बहुभुज M N O P Q R का विकर्ण एन क्यू है। दो, बहुभुज A B C D E को विभिन्न भागों में बांटा गया है, जैसा कि आकृति 11.18 में दर्शाया गया है। आकृति 11.18 यहाँ पर एक बहुभुज A B C D E है। बी को ए डी पर एफ से जोड़ा गया है, ई को ए डी पर जी से जोड़ा गया है और सी को ए डी पर एच से जोड़ा गया है। यदि ए डी बराबर है 8 सेंटीमीटर, ए एच बराबर है 6 सेंटीमीटर, ए जी बराबर है 4 सेंटीमीटर, ए एफ बराबर है 3 सेंटीमीटर और लंब बी एफ बराबर है 2 सेंटीमीटर, सी एच बराबर है 3 सेंटीमीटर, ई जी बराबर है 2.5 सेंटीमीटर, तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुभुज ए बी सी डी ई का क्षेत्रफल बराबर है त्रिकोण ए एफ बी का क्षेत्रफल जमा रिक्त स्थान। त्रिकोण ए एफ बी का क्षेत्रफल बराबर है एक बटा दो गुणा ए एफ गुणा बी एफ बराबर है एक बटा दो गुणा तीन गुणा दो बराबर है रिक्त स्थान। समलंब एफ बी सी एच का क्षेत्रफल बराबर है एफ एच गुणा कोष्ठक में बी एफ जमा सी एच बटा दो बराबर है तीन गुणा कोष्ठक में दो जमा तीन बटा दो, क्योंकि एफ एच बराबर है ए एच घटा ए एफ। त्रिकोण सी एच डी का क्षेत्रफल बराबर है एक बटा दो गुणा एच डी गुणा सी एच बराबर है रिक्त स्थान। त्रिकोण ए डी ई का क्षेत्रफल बराबर है एक बटा दो गुणा ए डी गुणा जी ई बराबर है रिक्त स्थान, इसलिए बहुभुज ए बी सी डी ई का क्षेत्रफल बराबर है रिक्त स्थान। तीन, यदि एम पी बराबर है 9 सेंटीमीटर, एम डी बराबर है 7 सेंटीमीटर, एम सी बराबर है 6 सेंटीमीटर, एम बी बराबर है 4 सेंटीमीटर, एम ए बराबर है 2 सेंटीमीटर, तो बहुभुज M N O P Q R जो आकृति 11.19 में दर्शाया गया है का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। N A O C Q D एवं आर बी विकर्ण एम पी पर खींचे गए लंब हैं।
आकृति ग्यारह दशमलव एक नौ। यहाँ पर एक बहुभुज M N O P Q R है। एन ए बराबर है दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ओ सी बराबर है तीन सेंटीमीटर, आर बी बराबर है दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, क्यू डी बराबर है दो सेंटीमीटर। उदाहरण एक, समलंब के आकार के एक खेत का क्षेत्रफल 480 मीटर वर्ग है। दो समांतर भुजाओं के बीच की दूरी 15 मीटर है और उनमें से एक समांतर भुजा की लंबाई 20 मीटर है। दूसरी समांतर भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। हल, समलंब की समांतर भुजाओं में से एक की लंबाई a बराबर है 20 मीटर। मान लीजिए दूसरी समांतर भुजा b है, ऊंचाई h बराबर है 15 मीटर। समलंब का दिया हुआ क्षेत्रफल बराबर है 480 मीटर वर्ग। समलंब का क्षेत्रफल बराबर है एक बटा दो एच कोष्ठक में ए जमा बी। पृष्ठ संख्या एक सौ पचासी। इसलिए 480 बराबर है एक बटा दो गुणा पंद्रह गुणा कोष्ठक में 20 जमा बी अथवा 480 गुणा दो बटा पंद्रह बराबर है 20 जमा बी अथवा चौसठ बराबर है 20 जमा बी अथवा बी बराबर है 44 मीटर। अतः समलंब की दूसरी समांतर भुजा 44 मीटर है। उदाहरण दो, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल 240 सेंटीमीटर वर्ग है और विकर्णों में से एक की लंबाई 16 सेंटीमीटर है। दूसरा विकर्ण ज्ञात कीजिए। हल, मान लीजिए एक विकर्ण की लंबाई d1 बराबर है 16 सेंटीमीटर और दूसरे विकर्ण की लंबाई बराबर है d2। समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर है एक बटा दो डी एक गुणा डी दो बराबर है 240, इसलिए एक बटा दो सोलह गुणा डी दो बराबर है 240, अतः डी दो बराबर है 30 सेंटीमीटर। इस प्रकार दूसरे विकर्ण की लंबाई 30 सेंटीमीटर है। उदाहरण तीन, M N O P Q R आकृति ग्यारह दशमलव दो शून्य पर गौर कीजिए। एक षड्भुज है जिसकी प्रत्येक भुजा 5 सेंटीमीटर है। अमन और रिधिमा ने इसे दो विभिन्न प्रकार से विभाजित किया। आकृति ग्यारह दशमलव दो एक पर गौर कीजिए। दोनों प्रकार का उपयोग करते हुए इस षड्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
आकृति ग्यारह दशमलव दो शून्य, यहाँ पर एक षड्भुज M N O P Q R दिया गया है। ओ पी बराबर है पाँच सेंटीमीटर, क्यू एन बराबर है ग्यारह सेंटीमीटर, आर पी बराबर है आठ सेंटीमीटर। आकृति ग्यारह दशमलव दो एक, रिधिमा की विधि। रिधिमा ने अपने षड्भुज को दो त्रिकोणों और एक आयत में बांट दिया है। अमन की विधि। अमन ने अपने षड्भुज को दो बराबर हिस्सों में बांट दिया है। हल। अमन की विधि। क्योंकि यह एक षड्भुज है, इसलिए NQ इस षड्भुज को दो सर्वांगसम समलंबों में विभाजित करता है। आप इसे कागज मोड़ने की विधि से सत्यापित कर सकते हैं। आकृति ग्यारह दशमलव दो दो पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो दो, यहाँ पर एक समलंब है जिसकी ऊंचाई चार सेंटीमीटर है। अब समलंब एम एन क्यू आर का क्षेत्रफल बराबर है चार गुणा कोष्ठक में ग्यारह जमा पाँच बटा दो बराबर है दो गुणा सोलह बराबर है बत्तीस सेंटीमीटर वर्ग। इसलिए षड्भुज M N O P Q R का क्षेत्रफल बराबर है दो गुणा बत्तीस बराबर है चौंसठ सेंटीमीटर वर्ग। रिधिमा की विधि। त्रिकोण एम एन ओ और त्रिकोण आर पी क्यू सर्वांगसम त्रिभुज हैं जिनमें से प्रत्येक का शीर्ष लंब तीन सेंटीमीटर है। आकृति ग्यारह दशमलव दो तीन पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो तीन, यहाँ पर बताए गए षड्भुज के माप दर्शाए गए हैं। आप इन त्रिभुजों को काटकर और एक दूसरे के ऊपर रखकर इसका सत्यापन कर सकते हैं। पृष्ठ संख्या एक सौ छियासी, त्रिकोण एम एन ओ का क्षेत्रफल बराबर है एक बटा दो गुणा आठ गुणा तीन बराबर है बारह सेंटीमीटर वर्ग बराबर है त्रिकोण आर पी क्यू का क्षेत्रफल, आयत एम ओ पी आर का क्षेत्रफल बराबर है आठ गुणा पाँच बराबर है चालीस सेंटीमीटर वर्ग। अब षड्भुज M N O P Q R का क्षेत्रफल बराबर है चालीस जमा बारह जमा बारह बराबर है चौंसठ सेंटीमीटर वर्ग। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो। एक एक मेज के ऊपरी पृष्ठ यानी सतह का आकार समलंब जैसा है। यदि इसकी समांतर भुजाएँ एक मीटर और एक दशमलव दो मीटर हैं तथा इन समांतर भुजाओं के बीच की दूरी शून्य दशमलव आठ मीटर है तो इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
यहाँ पर एक मेज का चित्र बना है, जिसे इन्हीं मापों से बनाया गया है। दो, एक समलंब का क्षेत्रफल 34 सेंटीमीटर वर्ग है और इसकी ऊंचाई 4 सेंटीमीटर है। समांतर भुजाओं में से एक की 10 सेंटीमीटर लंबाई है, दूसरी समांतर भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। तीन, एक समलंब के आकार के खेत ABCD की बाड़ की लंबाई 120 मीटर है। यदि BC बराबर है 48 मीटर, CD बराबर है 17 मीटर और AD बराबर है 40 मीटर, तो इस खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। भुजा AB समांतर भुजाओं AD तथा BC पर लंब है। चार, एक चतुर्भुज आकार के खेत का विकर्ण 24 मीटर है और शेष सम्मुख शीर्षों से इस विकर्ण पर खींचे गए लंब 8 मीटर एवं 13 मीटर हैं। खेत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर एक चतुर्भुज बना है जिसमें बताए गए माप दर्शाए गए हैं। पांच, किसी समचतुर्भुज के विकर्ण 7.5 सेंटीमीटर एवं 12 सेंटीमीटर हैं। इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। छह, एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजा 6 सेंटीमीटर और शीर्ष लंब 4 सेंटीमीटर है। यदि एक विकर्ण की लंबाई 8 सेंटीमीटर है तो दूसरे विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। सात, किसी भवन के फर्श में समचतुर्भुज के आकार की 3000 टाइलें हैं और इनमें से प्रत्येक के विकर्ण 45 सेंटीमीटर एवं 30 सेंटीमीटर लंबाई के हैं। चार रुपए प्रति वर्ग मीटर की दर से इस फर्श को पॉलिश करने का व्यय ज्ञात कीजिए। आठ, मोहन एक समलंब के आकार का खेत खरीदना चाहता है। इस खेत की नदी के साथ वाली भुजा सड़क के साथ वाली भुजा के समांतर है और लंबाई में दुगनी है। यदि इस खेत का क्षेत्रफल 10,500 मीटर वर्ग है और दो समांतर भुजाओं के बीच की लंबवत दूरी 100 मीटर है तो नदी के साथ वाली भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। यहाँ पर समलंब के आकार का एक खेत बना हुआ है। उसके एक तरफ सड़क और दूसरी तरफ नदी है। समांतर भुजाओं के बीच की लंबवत दूरी 100 मीटर है। नौ, एक ऊपर उठे हुए चबूतरे का ऊपरी पृष्ठ अष्टभुज के आकार का है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। अष्टभुजी पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
यहाँ पर एक अष्टभुज बना हुआ है। इसकी भुजाओं का माप पाँच मीटर है। अष्टभुज के अंदर एक समलंब काटा गया है। इसकी ऊंचाई चार मीटर और लंबाई ग्यारह मीटर है। पृष्ठ संख्या एक सौ सतासी। दस। एक पंचभुज आकार का बगीचा है, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए ज्योति और कविता ने इसे दो विभिन्न तरीकों से विभाजित किया। दोनों तरीकों का उपयोग करते हुए इस बगीचे का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्या आप इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने की कोई और विधि बता सकते हैं? यहाँ पर एक पंचभुज बना है, जिसकी भुजाएँ 15 मीटर की हैं और ऊंचाई 30 मीटर की है। ज्योति का आरेख। ज्योति ने पंचभुज को दो बराबर हिस्सों में बांट दिया। कविता का आरेख। कविता ने पंचभुज को एक त्रिभुज और एक वर्ग में बांट दिया। 11 संलग्न पिक्चर फ्रेम के आरेख की बाहरी एवं अतः विमाएँ क्रमशः 24 सेंटीमीटर गुणा 28 सेंटीमीटर एवं 16 सेंटीमीटर गुणा 20 सेंटीमीटर हैं। यदि फ्रेम के प्रत्येक खंड की चौड़ाई समान है तो प्रत्येक खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। फ्रेम की भुजाओं का माप 24 सेंटीमीटर और 28 सेंटीमीटर है। फ्रेम के अंदर फ़ोटो का माप 16 सेंटीमीटर और 20 सेंटीमीटर है। 11.6 ठोस आकार। आप अपनी पिछली कक्षाओं में अध्ययन कर चुके हैं कि द्विविमीय आकृतियों को त्रिविमीय आकारों के फलकों के रूप में पहचाना जा सकता है। अभी तक हमने जिन ठोसों का अध्ययन किया है, उन पर ध्यान दीजिए। आकृति 11.24 पर गौर कीजिए। ध्यान दीजिए कि कुछ आकारों में दो या दो से अधिक समरूप यानी सर्वांग समफलक हैं। उनको नाम दीजिए। कौन से ठोसों में सभी फलक सर्वांग सम हैं? सबसे पहले एक घनाभ बना है। इसके शीर्ष, फलक और किनारे को दर्शाया गया है। इसके बाद बेलन बना है, शंकु बना है, घन बना है और पिरामिड बना है।
इन्हें कीजिए। साबुन, खिलौने, मंजन, अल्पाहार इत्यादि प्रायः घनाभकार अथवा बेलनाकार डिब्बों में बंद आते हैं। ऐसे डिब्बों को एकत्रित कीजिए। आकृति 11.25 पर गौर कीजिए। आकृति 11.25 यहाँ पर साबुन, टूथपेस्ट, खिलौने और बिस्कुट का डब्बा बना हुआ है। पृष्ठ संख्या 188 यहाँ पर एक घनाभाकार डिब्बा बना हुआ है। सभी छह फलक आयताकार हैं और सम्मुख फलक सर्वांगसम हैं, इसलिए घनाभ में सर्वांगसम फलकों के तीन युग्म होते हैं। इसके बाद एक घनाकार डिब्बा बना है। इसमें सभी छह फलक वर्गाकार हैं और सर्वांगसम हैं। इसके बाद एक बेलनाकार डिब्बा बना है। इसमें वक्र पृष्ठ को दर्शाया गया है। वृत्ताकार आधार एवं शीर्ष सर्वांगसम है। एक वक्र पृष्ठ और दो वृत्ताकार फलक जो कि सर्वांगसम हैं। अब एक समय में एक प्रकार के डिब्बे को लीजिए। इसके सभी फलकों को काटिए। प्रत्येक फलक के आकार को देखिए और समान फलकों को एक दूसरे के ऊपर रखकर डिब्बे में फलकों की संख्या ज्ञात कीजिए। अपने प्रेक्षणों को लिखिए। क्या आपने निम्नलिखित पर ध्यान दिया? बेलन के सर्वांगसम वृत्ताकार फलक एक दूसरे के समांतर हैं। आकृति ग्यारह दशमलव दो छह पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो छह, यह एक लंब वृत्तीय बेलन है। ध्यान दीजिए कि वृत्ताकार फलकों के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड आधार पर लंब है। ऐसे बेलन लंब वृत्तीय बेलन कहलाते हैं। हम केवल इस प्रकार के बेलनों का ही अध्ययन करेंगे, यद्यपि दूसरे प्रकार के बेलन भी होते हैं। आकृति ग्यारह दशमलव दो सात पर गौर कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो सात, यह एक लंब वृत्तीय बेलन नहीं है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। संलग्न आकृति में दर्शाए गए ठोस को बेलन कहना क्यों गलत है? यहाँ पर एक लैंप शेड जैसी आकृति बनी हुई है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.